हे दोस्तों, दिस इज मुकेश। वेल, कभी कभी हम लोग अपने डे टू डे लाइफ में ऐसे सेंटेंसेस को बोलते हैं जहाँ पर हम लोग कहते हैं तुम्हें शक करने की आदत है, उसे शक करने की आदत है, पापा को शक करने की आदत है, मुझे शक करने की कोई आदत नहीं है। तो ऐसे सेंटेंसेस को इंग्लिश में बनाने के लिए किस स्ट्रक्चर का यूज किया जाता है? यहाँ पर जो फ्रेज आया है शक करने की आदत है, तो इसके लिए हम लोग इंग्लिश में यूज करते हैं हैज हैव के साथ हैबिट टू डाउट, हैज हैव के साथ हैबिट टू डाउट। अब इसके कंप्लीट स्ट्रक्चर को देखते हैं। सबसे पहले लगाएंगे सब्जेक्ट। सब्जेक्ट को लगाने के बाद हम लोग लगाएंगे has have according to subject. यदि आपका subject I we you they plural आए तो हैव लगाना पड़ेगा। यदि subject he she it singular noun हो तो हैज लगाएंगे। उसके बाद हम लोग लगाएंगे habit to doubt. Habit to doubt, इसको डाउट पढ़ा जाता है, यहाँ पर बी साइलेंट होता है। यदि आपका सेंटेंस नेगेटिव में हो तो क्या कीजिएगा, सबसे पहले लगाना पड़ेगा सब्जेक्ट। सब्जेक्ट को लगाने के बाद लगाएंगे डोंट या डजेंट। डोंट या डजेंट, जिस सब्जेक्ट के साथ आप हैव लगाते हैं उसके साथ लगाइए डोंट। अगर नेगेटिव का है तो हैज वाले सेंटेंस में डजेंट आएगा। और आखिरी में लगा देंगे have habit to doubt. Have habit to doubt, ये अमेरिकन इंग्लिश हुआ, इसको ब्रिटिश तरीके से ही बोल सकते हैं। अब इस स्ट्रक्चर को बेटर तरीके से समझने के लिए कुछ एग्जांपल्स लेते हैं। तो आज का पहला सेंटेंस है तुम्हें शक करने की आदत है, तो इस सेंटेंस के लिए बोलेंगे you have habit to doubt. You have habit to doubt. You have को मिला भी सकते हैं, यू हैबिट टू डाउट ऐसे बोला जाता है सेंटेंस को। नेक्स्ट सेंटेंस, उसे शक करने की आदत है, इस सेंटेंस के लिए बोलेंगे she has habit to doubt. She has habit to doubt. यहाँ भी शी हैज को मिला सकते हैं, पढ़ेंगे she's. She's habit to doubt. She's habit to doubt. Next sentence, क्या पापा को शक करने की आदत है? क्वेश्चन जब करेंगे तो डू और डज को आगे कर देंगे, तो इसके लिए बोलेंगे does dad have habit to doubt. Does dad have habit to doubt. Next sentence, मुझे शक करने की आदत नहीं है, तो इस सेंटेंस के लिए आप कहिएगा I don't have habit to doubt. I don't have habit to doubt. यदि सेंटेंस आपको पास्ट में बोलना होगा तो क्या कीजिएगा, हैज हैव के जगह हैड लगा दीजिएगा। जैसे कि मुझे शक करने की आदत नहीं थी या मुझे शक करने का आदत नहीं था, तो इस सेंटेंस के लिए बोलेंगे I had not habit to doubt. I had not habit to doubt, या नहीं तो I didn't have habit to doubt. Next sentence, उसे शक करने का आदत था, इस सेंटेंस के लिए बोलेंगे he had habit to doubt. He had habit to doubt. हे दोस्तों, इससे जुड़े मैं आपको एक सेंटेंस दे रहा हूँ, उसको ट्रांसलेट कीजिए, ऐड कीजिए कमेंट बॉक्स में। If you make any mistake then I will correct it. Thank you for watching my video.